पहली बात सांसारिक जवाबदारिया बराबर लिभानी हैं। उसमें नौकरी, धंदढ, वैपार, परिवार, मित्रसब आजाते वो सब si जवाबधारिया हैं। जो भी बन सके जितना भी हो सके और तीसरी बात यह हैं कि हमारा जीवन इतना पवित्र हो शास्त्र के आग्या अनुसार हो मतलब हमारा चारित्र का ऐसा निर्मान हो कि हमारे आसपास के 25-25 लोग ऐसे हैं जिनको हम प्रेणा रुप बन सके ताकि भविश्य की पीडी में भी य मामी विवेकानद एक बात करते थे तो यह तीन बाते हमें कम समय में करनी है पहली बात आती है हमारी सांसरिक जवाबदारिया निभाने में उसमें वर्क एफिशन से और टाइम मैनेजमेंट हैं वो ठीक ढंग से करें तो आप जितना आपके मन में है जितने ख्वाब आपने देखे उससे दो गुना तीन गुना और कहीं बार तो पांच गुना भी काम कर सकते हैं अगर आपने एफिशनली काम किया तो और टाइम मैनेजमेंट से काम किया तो नॉमल रेक्ती जो काम करता है रूटीन में उससे दो गुना तीन और पांच गुना भी आप कर सकते हैं। यह प्रिंसिपल्स अप्लाइ होने चाहते हैं। उसमें सबसे पहली बात आती हैं कि कठीन परिश्रम से कभी न डरे। कठीन परिश्रम मत का कोई विकल्प नहीं है। यू कैनोट गो अट टॉप विफ एन अलिवेटर। इस अल्वेटर। इस स्टेरकेस। वन स्टेप एट टाइम। ये एक हकीकत है। तो पुरुशार्थ करना इस सुरुष्टी का एक नियम है। पशू पंखिये वे भी पुरुशार्थ करते हैं। तो भगवान ने और पुद्रत ने ये जो निर्मान किया है। उसमें पुरुशार्थ सभी के लिए अपने अपने क्षित्र में रखा है। हम मनुश्य हैं तो हमारे पास खाने पीने की व्यवस्तत तो पूरे साल की है। तो हम खाने पीने के लिए ज्यादा दौरते नहीं। तो हम पैसे ज्यादा बनाने के लिए या स्टेटस ज्यादा बनाने के लिए प्रसिद्धी ज्यादा के लिए दौरते हैं। पशुपंकिये वे सुबह उठके